नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC से सभी भर्तियों को लेकर के, चाहे पुरानी भर्ती हो या फिर आने वाले नए नोटिफिकेशन को लेकर के, संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। क्योंकि अभी हाल में UPSSSC के उच्चाधिकारियों की मुख्यमंत्री जी के साथ बैठक हुई थी, जिसमें सभी भर्तियों को लेकर के जानकारी दी गई है, चाहे आने वाले भर्तियों को लेकर के या फिर जो भर्तियां लंबित हैं। कुछ भर्तियों में एग्जाम होने हैं, कुछ भर्तियों में अंतिम फाइनल Result आना है, कुछ भर्तियों में नेक्स्ट स्टेज के लिए Result आना है, जैसे डीबी के लिए। कुछ वैकेंसीज में अधियाचन के पद ज़्यादा होने की जानकारी मिली थी, लेकिन जितने पदों पर विज्ञापन की बात कही गई है तो वो पद कम है। सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे 2014 से 2017 के मध्य कितने अभ्यर्थियों का चयन हुआ। 17 से 22 के बीच में, इसमें भी 20 और 21 कोविड काल में। इसके बाद आप देखेंगे 20 ग्यारह 2020 से पीईटी लागू किया गया और उसके बाद आप देखेंगे 21, 22 और 23 पीईटी परीक्षा का सफलतापूर्वक आयोजन कराया जा चुका है। अप्रैल 2022 से मार्च 2024 के मध्य आयोग द्वारा 20,608 अभ्यर्थियों के चयन की कार्रवाई पूर्ण की जा चुकी है। आगे देखिए आप सभी, आयोग द्वारा निकट भविष्य में आयोजन हेतु प्रस्तावित मुख्य परीक्षाएं पीईटी 2022 पर आधारित, यानी कि ये भर्तियां पीईटी 2022 से इनका विज्ञापन आया था और इनके एग्जाम करवाए जाने हैं, जिसमें आप देखेंगे वीपीओ चौदह सौ अड़सठ पद, एक्सरे टेक्नीशियन तीन सौ बयासी पद, दंत स्वास्थ्य विज्ञानी मुख्य परीक्षा होनी है दो सौ अट्ठासी पद के लिए विज्ञापन आया था। इसी तरह से आबकारी कांस्टेबल, प्रवर्तन कांस्टेबल मुख्य परीक्षा होनी है, फोर सेवेंटी सेवन पोस्ट इसमें है। कब तक एग्जाम होंगे अभी इसमें कोई एक्सपेक्टेड मंथ या डेट नहीं बताया गया है। आगे देखिए आप सभी, लेखा परीक्षक, सहायक लेखाकार, नेत्र परीक्षण अधिकारी, समृद्ध कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ लिपिक, सहायक स्तर तीन, आशुलिपिक, वन रक्षक, वन्य जीव रक्षक, नक्शा नवीस व मानचित्रकार, ये 2022 की भर्तियां हैं जिनके एग्जाम कराए जाने हैं। आगे फिर पीईटी 2023 से जिन भर्तियों के विज्ञापन आ चुके हैं, इसमें आप देखेंगे भेषजिक आयुर्वेदिक यानी कि आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट का पद है ये, 1002 पदों के लिए इनका एग्जाम होना है। सहायक स्टोर कीपर, सहायक ग्रेड तीन मुख्य परीक्षा होनी है, 200 पदों पर विज्ञापन आया था। सहायक लेखाकार, लेखा परीक्षा मुख्य परीक्षा, कनिष्ठ सहायक खाद्य, कनिष्ठ सहायक औषधि, सचिव श्रेणी तीन ग्रेड दो मुख्य परीक्षा, प्राविधिक सहायक ग्रुप सी मुख्य परीक्षा और अवर अभियंता सिविल। अभी देखिए जेई में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, अभी आगे बात करेंगे कि कौन-कौन से विज्ञापन आने हैं। ये तो हो गई वे भर्तियां जिनके एग्जाम कराए जाने हैं। इसके बाद आप सभी देखिए आगामी सिक्स मंथ में दिसंबर 2024 तक यानी घोषित किए जाने वाले प्रस्तावित अंतिम चयन परिणाम जेई 2018 भर्ती एएसओ का Result आ चुका है।
जेई 2018 का Result जून 2024 में प्रस्तावित है, तो ये Result आपका आ जाएगा जून में ही। और जून में ही मंडी परिषद में विभिन्न पदों के लिए भी Result जा-, जारी होना है, जिसमें आप देखेंगे आशुलिपिक कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ सहायक लेखालिपिक, मंडी पर्यवेक्षक, और इसमें एक पद और है, आप देखेंगे राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद के अंतर्गत। तो आपका Result जून महीने में आयोग के द्वारा जारी किया जाएगा, प्रस्तावित है। आगे आप सभी देखेंगे सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी यानी बीडीओ 2018 Result जुलाई 2024 में आएगा। तो आपका भी अंतिम Result आना है, फाइनल Result डिक्लेयर होना है। उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया पुरानी भर्ती है। आगे आप सभी देखेंगे सम्मिलित तकनीकी सेवा, तो आपका भी फाइनल Result ही आना है अगस्त 2024 में, जुलाई में बीडीओ 2018। वन रक्षक वन्य जीव रक्षक आपका Result सितंबर 2024 में प्रस्तावित है। वन दरोगा का Result सितंबर 2024 में ही। अनुदेशक मुख्य परीक्षा का Result और मुख्य सेविका मुख्य परीक्षा का Result, यानी अभी नेक्स्ट स्टेज के लिए आपका Result आना है। तो अनुदेशक का Result नवंबर दिसंबर में और मुख्य सेविका का Result भी नवंबर दिसंबर में, यानी कि मुख्य सेविका हो या फिर अनुदेशक हो तो आपका Result नवंबर से पहले आने की उम्मीद बहुत कम रहेगी। विशेष करके मुख्य सेविका भर्ती में अभी कोर्ट से स्टे है। अभी आप देखेंगे आगे एक तो मुहर्रिर की भर्ती आई थी जिसमें आप देखेंगे कि उसमें आगे प्रोसेस नहीं बढ़ पाया और विज्ञापन ही रद्द कर दिया गया था, फॉर्म वगैरह बहुत अभ्यर्थी भर दिए थे उसमें। फिर आप देखेंगे इसमें कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा, इस भर्ती में भी आप देखेंगे कोर्ट का मैटर है कुछ पदों को लेकर के। और मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा, इसमें भी आप देखेंगे कोर्ट में मैटर है और उक्त रिट याचिका में पारित आदेश 13 दिसंबर 2023 में परीक्षा के अंतर्गत मुख्य सेविका के पद पर चयन के सापेक्ष परिणाम घोषित न किए जाने का अंतरिम आदेश पारित किया गया है, जो कि वर्तमान में भी प्रभावी है। तो ये चीज़ें आप सभी को बहुत पहले से कई बार हम बता चुके हैं कि स्टे है, चाहे डीबी का Result हो या फिर फाइनल Result हो, और यही वजह है कि आपका Result रुका पड़ा है। तो यहाँ पर हम लोग आप सभी बहनें लगातार निवेदन करें आयोग के सचिव सर से कि पैरवी करा करके स्टे को जल्द से जल्द हटवा लिया जाए। बाकी आप देखेंगे प्रस्तावित जो Result आने के एक्सपेक्टेड मंथ मीटिंग में आयोग के उच्चाधिकारियों के द्वारा बताया गया है, तो ये मंथ है नवंबर दिसंबर तक। लेकिन देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, पहले भी Result आ सकता है। और फाइनली यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पीईटी 2023 के आधार पर प्रस्तावित नए विज्ञापन, पीईटी 2021 या 22 का कोई मतलब नहीं, उनकी वैलिडिटी समाप्त हो चुकी है। तो जो भी विज्ञापन, जो भी नए विज्ञापन आएंगे पीईटी 2023 के आधार पर आएंगे, जिसमें आप सभी देख सकते हैं 4700 पदों पर राजस्व लेखपाल। अभी विज्ञापन जब तक भी आ जाए, लेकिन ये प्रस्तावित है विज्ञापन। बाकी आगे जैसी भी जानकारी मिलती जाएगी आप सभी को उसकी अपडेट देते रहेंगे।
भूमि अर्जन अमीन 187 पदों की संख्या है, इसका विज्ञापन आएगा। परिवार कल्याण से स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला एएनएम के 5272 पदों पर विज्ञापन आना है। तो लगभग 5000 के आसपास पदों की संख्या अनुमानित थी पहले से जिन पर विज्ञापन आ सकता था। विज्ञापन कब तक आएगा, जैसे ही कोई भी जानकारी मिलेगी आप सभी को उसकी सूचना देते रहेंगे। बाकी उम्मीद है कि नेक्स्ट मंथ से जुलाई से विज्ञापन आने स्टार्ट हो जाएंगे। जुलाई, अगस्त, सितंबर तक ये सभी विज्ञापन देखने को मिल जाएंगे। इसके आगे देखिए आप सभी होम्योपैथिक फार्मासिस्ट तीन सौ सत्तानवे यानी लगभग चार सौ पद है। भंडारपाल लिपिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवा निदेशालय एक सौ बीस पदों पर विज्ञापन आएगा। तो स्वास्थ्य विभाग में कई पदों पर विज्ञापन आने हैं और ये चीज़ें अगर आपने कभी पिछले वीडियो को ध्यान दिया होगा तो हमने ये चीज़ें बता रखी हैं आप सभी को कि स्वास्थ्य विभाग में कई पदों पर अलग-अलग विज्ञापन देखने को मिलेंगे। आगे देखिए आप सभी बीसीजी टेक्नीशियन, टीबी स्वास्थ्य परिदर्शक, बीसीजी टेक्नीशियन में दो सौ पचपन पद और टीबी स्वास्थ्य परिदर्शक में सैंतीस पद हैं। ठीक है, इसके अलावा उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड अनुश्रवण सहायक में छब्बीस पद हैं। जेई में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में चार सौ अट्ठानवे पदों पर अभी विज्ञापन आना है। कनिष्ठ सहायक के भी, जूनियर असिस्टेंट के भी कुछ नए पदों के अधियाचन है तो इन पर भी विज्ञापन आएगा। और स्टेनोग्राफर एक सौ तेरह पद, स्टेनोग्राफर में पदों की संख्या ज़्यादा हो सकती है। अभी देखिए कुछ भर्तियों में अधियाचन अभी आ रहे हैं, जितने अधियाचन आयोग के पास हैं अभी जो अधियाचन आगे आएंगे तो उनसे पदों की संख्या और बढ़ेगी। कुछ और भी हो सकता है नए भर्तियों की विज्ञापन या उनके अधियाचन आए तो हो सकता है कि उनके भी विज्ञापन जारी हो सके। आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं एक लाइन, कई अन्य विभागों से अधियाचन प्रतीक्षित। ठीक है, तो किसी एक पद के लिए भी हो सकता है कि कुछ अभी विभागों से या कुछ पद अभी अधियाचन के आने शेष हो तो पदों की संख्या बढ़ भी सकती है। इसमें एक विज्ञापन को लेकर के और बात करेंगे, लोअर पीसीएस। अब देखिए एस एएसओ के लिए भी आप लोग वेट कर रहे होंगे या फिर कुछ और भर्तियों से संबंधित आप लोग विज्ञापन का वेट कर रहे होंगे। अब लोअर पीसीएस में कुछ जानकारी आप सभी ने देखा होगा कि इस तरह की चीज़ें आप सभी को सुनने को मिला होगा कि बिना पेट के भी विज्ञापन आ सकता है। हालांकि ये चीज़ें अभी कन्फर्म होने पर ही आप सभी को बता पाएंगे। अब हम लोग यहाँ पर यही चाहते हैं कि आयोग के द्वारा एक एग्जाम कैलेंडर जारी किया जाए और अगर यहाँ पर एक नियम और बन जाए, कई भर्तियाँ होती हैं, एक अभ्यर्थी का कई भर्तियों में सिलेक्शन हो जाता है, तो यहाँ पर वेटिंग लिस्ट का प्रावधान होना चाहिए। वेटिंग लिस्ट आने से बहुत सारे पद खाली रह जाते हैं, भर्तियाँ समय पर पूरी नहीं होती हैं, फिर नए विज्ञापन आने में कितना समय लगे, तो फिर वे अभ्यर्थी ओवर एज हो जाते हैं या फिर उनकी तैयारी मेहनत सब बेकार हो जाता है, कुछ नंबरों से सिलेक्शन से रह जाते हैं। तो यहाँ पर वेटिंग लिस्ट का भी प्रावधान होना चाहिए था। अगर यहाँ पर हम लोग मांग करेंगे तो निश्चित रूप से शासन से इस पर फैसला लिया जा सकता है। तो ये कुल मिलाकर के UPSSSC से महत्वपूर्ण जानकारी थी आप सभी के लिए। बाकी आप सभी के मन में कोई भी सवाल हो आप कमेंट करके ज़रूर पूछेगा, पूरी कोशिश करेंगे आपको रिप्लाई देने की। और वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, शेयर भी आप सभी कर दिया करें ताकि सभी तक जानकारी पहुंचे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।